मनरेगा योजना क्या है, जानेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, जैसे कि हम सभी जानते हैं, हमारे देश भारत में ज़्यादातर लोग गांव में रहते हैं। वहाँ पर उन्हें कई सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, यानी कि काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है, जैसे कि बिजली की समस्या, पानी की समस्या और साथ ही साथ कई अन्य समस्याओं का उन्हें सामना करना पड़ता है। दोस्तों, इसके अंदर रोजगार यानी कि एम्प्लॉयमेंट एक सबसे बड़ी समस्या है, क्योंकि दोस्तों गांव के अंदर लोगों को पूरी तरीके से रोजगार नहीं मिल पाता, इसलिए जो ज़्यादातर लोग हैं वो रोजगार के लिए गांव से शहर की ओर पलायन करते हैं। पलायन का मतलब दोस्तों यहाँ पर यह है कि जैसे कि आपने कई बार देखा होगा कि बहुत सारे लोग काम की तलाश में यानी कि पैसा कमाने के लिए गांव से शहर आ जाते हैं, इसी को पलायन कहते हैं। सो दोस्तों, इसी तरह की समस्या का समाधान करने के लिए यानी कि इस तरह की प्रॉब्लम का सलूशन निकालने के लिए सरकार ने मनरेगा योजना की शुरुआत की थी। दोस्तों, मनरेगा योजना 2005 में संसद में पारित की गई थी। इसके बाद इसे 2006 में देश के 200 जिलों में शुरू किया गया था। उस समय में इसे नरेगा के नाम से जाना जाता था। बाद में 2009 में इसका नाम बदलकर मनरेगा कर दिया गया था। दोस्तों, मनरेगा योजना को महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के नाम से जाना जाता है। english में हम इसे Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act कहते हैं। दोस्तों, देश के गरीब परिवारों की आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए और बेहतर जीवन यापन के लिए सरकार कई सरकारी योजनाएं बनाती है। उन्हीं योजनाओं में से एक है मनरेगा योजना। यानी कि दोस्तों, देश के जितने भी गरीब परिवार हैं उनकी आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए, साथ ही साथ लोग एक बेहतर जीवन जी सके, इसके लिए जो सरकार है वो कई सारी योजना बनाती है। उन्हीं योजनाओं में से एक है मनरेगा योजना। दोस्तों, ये योजना भारत सरकार की बहुत बड़ी योजना है। दोस्तों, मनरेगा योजना में 100 दिन के रोजगार की गारंटी दी जाती है। इस योजना के द्वारा गरीब और बेरोजगार परिवार अपनी आजीविका के लिए इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। यानी कि दोस्तों, जो भी गरीब और बेरोजगार परिवार हैं इस योजना की मदद से आजीविका कमा सकते हैं, यानी कि पैसा कमा सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, इस योजना के अंदर लोगों को 100 दिन का रोजगार दिया जाता है ताकि वे आजीविका यानी कि पैसा कमा सकें और अपना जीवन अच्छे से जी सकें। और दोस्तों, इस योजना के माध्यम से ग्रामीण इलाकों में रहने वाले लोगों को उनके निवास स्थान में ही रोजगार प्रदान करके पलायन रोकने का प्रयास किया जाता है। यानी कि दोस्तों, इस योजना के अंदर लोगों को 100 दिन का रोजगार तो दिया ही जाता है, साथ ही साथ उन्हें जो रोजगार दिया जाता है वो वहां पर दिया जाता है जहां वो रहते हैं, यानी कि जहां वो रहते हैं उसके आसपास में ही उन्हें रोजगार दिया जाता है ताकि वो आजीविका कमा सकें। साथ ही साथ ये जो पलायन की समस्या है इसको कम करने की कोशिश की जाती है।
आगे दोस्तों बात करते हैं मनरेगा योजना के उद्देश्यों के बारे में, क्योंकि दोस्तों मनरेगा योजना कई उद्देश्यों को ध्यान में रखकर लागू की गई थी, जिनके बारे में हमें जानना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों मनरेगा योजना का सबसे बड़ा उद्देश्य है गांव का विकास करना और रोजगार के लक्ष्य को हासिल करना। दोस्तों जैसे कि हम सभी जानते हैं, हमारे देश भारत में ज़्यादातर लोग गांव में रहते हैं, वहाँ पर उन्हें कई सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इस योजना का उद्देश्य ही यही है, गांव का विकास करना, ताकि लोगों को समस्या का सामना ना करना पड़े और लोग बेहतर तरीके से जीवन जी सकें। इसके साथ ही साथ दोस्तों मनरेगा योजना का एक और उद्देश्य है लोगों को आर्थिक मजबूती प्रदान करना। दोस्तों जैसे कि हम सभी जानते हैं, ज़्यादातर लोग गांव में रहते हैं, वहाँ पर उन्हें पूरी तरीके से रोजगार नहीं मिल पाता है। तो इस योजना का उद्देश्य है वहाँ पर रहने वाले लोगों को आर्थिक मजबूती प्रदान करना। और दोस्तों मनरेगा योजना का अगला उद्देश्य है ग्रामीण भारत में निवास करने वाले गरीब और कमजोर आय वर्ग के परिवारों को रोजगार प्रदान करना। यानी कि दोस्तों जो गरीब और कमजोर वर्ग के लोग हैं, जो बेरोजगार लोग हैं, उन लोगों को रोजगार देना, काम देना इस योजना का सबसे प्रमुख उद्देश्य है, यानी कि काफ़ी इंपॉर्टेंट उद्देश्य है, ताकि वो जो गरीब परिवार हैं और गांव में रहने वाले लोग हैं वो काम करके पैसा कमा सकें, एक बेहतर जीवन जी सकें, साथ ही साथ अपना घर चला सकें। इसके बाद दोस्तों मनरेगा योजना का एक और इम्पॉर्टेंट उद्देश्य है ग्राम पंचायत स्तर पर रोजगार प्रदान करना, जिससे रोजगार के लिए शहरों में होने वाले पलायन को रोका जा सके। यानी कि दोस्तों जैसे कि हमने वीडियो के स्टार्ट में जाना था कि गांव के अंदर लोगों को पूरी तरीके से रोजगार नहीं मिल पाता, जिसलिए लोगों को पलायन करना पड़ता है, लोग गांव से शहर आ जाते हैं पैसा कमाने के लिए, है ना। तो इस योजना का उद्देश्य ये है कि लोगों को वहाँ पर काम देना जहाँ वो रहते हैं, उसके आसपास में काम देना, ताकि ये जो पलायन की समस्या है इसको रोका जा सके। दोस्तों मनरेगा योजना का एक और उद्देश्य है समाज के कमजोर वर्ग को मुख्य धारा में शामिल करना। दोस्तों जैसे कि मनरेगा योजना के जो बाकी के उद्देश्य हैं, लोगों को रोजगार देना, आर्थिक मजबूती प्रदान करना, पलायन की समस्या को ख़त्म करना, है ना। अगर हम इन उद्देश्यों को प्राप्त कर लेंगे, यानी कि हासिल कर लेंगे, तो ऑटोमेटिकली हम कह सकते हैं कि जो कमज़ोर वर्ग है समाज के अंदर वो भी मुख्य धारा में शामिल हो जाएगा। सो दोस्तों ये थे मनरेगा योजना के कुछ कॉमन उद्देश्य, जैसे कि गांव का विकास करना, गरीब बेरोजगार परिवारों को रोजगार देना, आर्थिक मजबूती प्रदान करना, पलायन को रोकना, साथ ही साथ कमजोर वर्ग के लोगों को मुख्य धारा में शामिल करना। आगे दोस्तों बात करते हैं मनरेगा योजना के प्रावधान के बारे में, यानी कि प्रोविजंस के बारे में, जिनके बारे में हमें जानना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों इस योजना के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्र में निवास करने वाले प्रत्येक परिवार के वयस्क व्यक्ति को 100 दिन का रोजगार दिया जाता है। यानी कि दोस्तों गांव में रहने वाले हर एक परिवार के वयस्क व्यक्ति को, वयस्क मतलब कि जो व्यक्ति 18 साल से ऊपर का हो या 18 साल का हो, उसे 100 दिन का रोजगार दिया जाता है।
इसके साथ ही दोस्तों चौदह दिन तक रोजगार न मिलने की स्थिति में उन्हें बेरोजगारी भत्ता दिए जाने का प्रावधान है। यानी कि दोस्तों अगर चौदह दिन तक रोजगार नहीं मिलता है तो उन्हें बेरोजगारी भत्ता दिया जाता है। और दोस्तों मनरेगा के अंदर काम करने वाले व्यक्तियों को ग्राम पंचायत जॉब कार्ड देता है। इसके साथ ही दोस्तों मनरेगा योजना के अंदर पुरुषों के साथ साथ महिला वर्ग को भी एक तिहाई भाग आरक्षण दिए जाने का प्रावधान है। यानी कि दोस्तों पुरुषों के साथ साथ महिलाएं भी इस योजना के अंदर काम कर सकती हैं। और दोस्तों इस योजना का कार्यान्वयन ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा किया जाता है। यानी कि इस योजना का जो भी इम्प्लीमेंटेशन है, यानी कि जो भी काम कराया जाता है, वो इस मंत्रालय के द्वारा कराया जाता है, ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा। इसके साथ ही दोस्तों राज्यों के अनुसार श्रमिकों की हर दिन की मजदूरी अलग-अलग हो सकती है। यानी कि दोस्तों अलग-अलग स्टेट्स के अंदर ये जो मजदूरी होती है, यानी कि एक दिन की जो कमाई होती है किसी भी व्यक्ति की, श्रमिक की यानी कि मजदूर की, वो अलग-अलग हो सकती है। किसी स्टेट में कम हो सकती है, किसी में ज़्यादा हो सकती है। आगे दोस्तों बात करते हैं मनरेगा योजना हेतु पात्रता के बारे में, यानी कि एलिजिबिलिटी के बारे में, जो एक व्यक्ति के अंदर होनी चाहिए जो इस योजना के अंदर काम करना चाहता है। इसमें दोस्तों सबसे पहला है व्यक्ति की उम्र 18 साल होनी चाहिए या फिर उससे ज़्यादा होनी चाहिए। इसके साथ ही जो व्यक्ति ग्रामीण क्षेत्र में रहता हो, यानी कि गांव में रहता हो, वो इसके लिए आवेदन कर सकता है। साथ ही साथ जो व्यक्ति स्वेच्छा से कार्य करने के लिए तैयार हो, यानी कि कोई भी व्यक्ति जो 18 साल का हो, गांव में रहता हो, साथ ही साथ वो अपनी इच्छा से काम करने के लिए तैयार हो, वो इस योजना के अंदर आवेदन कर सकता है, यानी कि अप्लाई कर सकता है और काम कर सकता है। आगे दोस्तों बात करते हैं मनरेगा योजना की प्रक्रिया के बारे में। दोस्तों इस योजना के अंदर किसी भी व्यक्ति को अगर रोजगार लेना है तो उसे सबसे पहले पंजीकरण करना होता है, यानी कि रजिस्ट्रेशन करना होता है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद दोस्तों जो भी डॉक्यूमेंट्स हम सबमिट करते हैं, यानी कि लगाते हैं, उनकी जांच की जाती है, यानी कि वेरीफाई किया जाता है। और वेरीफाई करने के बाद जो पंचायत है वो हमें जॉब कार्ड देती है। दोस्तों इस जॉब कार्ड के अंदर हमारे से जुड़ी हुई जितनी भी इंपॉर्टेंट जानकारी है, डिटेल्स है, वो सब लिखी होती है, जैसे कि नाम, पता, जॉब कार्ड नंबर, हमारे पिता का नाम या फिर पति का नाम, ये सभी चीज़ें उसमें लिखी होती हैं। दोस्तों इस योजना में पारदर्शिता यानी कि ट्रांसपेरेंसी को बनाए रखने के लिए, साथ ही साथ धोखाधड़ी को रोकने के लिए लोगों को जॉब कार्ड दिए जाते हैं। दोस्तों इस कार्ड की मदद से व्यक्ति को 100 दिन का रोजगार प्राप्त करने का अधिकार होता है, यानी कि इस कार्ड की मदद से व्यक्ति को 100 दिन का रोजगार मिल सकता है।
इसके बाद दोस्तों जॉब कार्ड मिल जाने के बाद आपको 100 दिन के रोजगार की गारंटी मिल जाती है और आप मनरेगा योजना के तहत ग्राम पंचायत में किए जा रहे काम के अंदर काम कर सकते हैं। और आपके काम से जुड़ी जितनी जानकारी होगी, जैसे कि आपने क्या काम किया, कब किया, ये सभी डिटेल्स उस जॉब कार्ड में लिख दी जाती हैं। इसके बाद मजदूरी यानी कि जो भी हमारी कमाई होती है वो सीधे बैंक अकाउंट में जमा कर दी जाती है। आगे दोस्तों बात करते हैं मनरेगा योजना के अंतर्गत कार्यों के बारे में कि मनरेगा योजना के अंदर कौन से कौन से काम किए जाते हैं। इसमें सबसे पहला है जल संरक्षण करना, सूखे की रोकथाम के अंतर्गत वृक्षारोपण करना, बाढ़ नियंत्रण पर रोक लगाना, भूमि विकास करना, विभिन्न तरह के आवास का निर्माण करना, लघु सिंचाई करवाना, बागवानी, ग्रामीण संपर्क मार्ग निर्माण करवाना आदि ऐसे कुछ काम है जो मनरेगा योजना के अंदर किए जाते हैं। आगे दोस्तों बात करते हैं मनरेगा योजना से लाभ के बारे में कि मनरेगा योजना के क्या बेनिफिट्स हैं। दोस्तों मनरेगा योजना के कुछ कॉमन बेनिफिट्स हैं, जैसे कि इस योजना के अंदर गांव के विकास के लिए कई सारे कार्य किए जा रहे हैं, है ना, कई सारे काम किए जा रहे हैं जिससे धीरे-धीरे गांव का विकास हो रहा है, वहीं पर लोगों को अच्छी-अच्छी सुविधाएं मिल रही हैं। इसके साथ ही लोगों को वहीं पर रोजगार मिल रहा है, है ना। जो समस्या पहले थी कि लोगों को रोजगार नहीं मिल पाता था अच्छे से, वो अब नहीं है, वो धीरे-धीरे सुधर रही है। इसके साथ ही लोगों को आर्थिक मजबूती भी मिल रही है। इसके साथ ही ये जो पलायन की समस्या है इसको रोकने में काफ़ी मदद मिली है। लोग पहले गांव से शहर जाते थे, है ना, पैसा कमाने के लिए, तो वो समस्या धीरे-धीरे उसको रोकने में मदद मिली है। इसके साथ ही कमज़ोर वर्ग के जो लोग हैं वो भी धीरे-धीरे करके उनको मुख्य धारा में शामिल करने का प्रयास किया जा रहा है, यानी कि कोशिश की जा रही है। आगे दोस्तों बात करते हैं मनरेगा योजना की उपलब्धियों के बारे में, यानी कि अभी तक उसकी क्या अचीवमेंट्स हैं। दोस्तों 2006 में इसकी शुरुआत के बाद से मनरेगा ने 100 दिन के रोजगार की गारंटी देकर भारत में गरीबी से जूझ रहे जो लोग थे उनकी काफ़ी मदद की है। इसके साथ ही दोस्तों ये दुनिया की सबसे बड़ी सामाजिक कल्याण योजना है और दोस्तों इस योजना ने भारत में जो गरीबी का स्तर था उसे कम करने में काफ़ी हद तक मदद की है। इसलिए इसे विश्व विकास रिपोर्ट द्वारा ग्रामीण विकास का एक अद्भुत उदाहरण कहा जाता है। इसके साथ ही दोस्तों इस योजना ने ग्रामीण क्षेत्र की कई महिलाओं को आजीविका कमाने के साथ साथ सामाजिक सुरक्षा हासिल करने में काफ़ी हद तक मदद की है। और दोस्तों 18 से 30 साल की उम्र के जो बेरोजगार युवा थे उनको 100 दिन का रोजगार मिला। इसके साथ ही दोस्तों इस योजना में काम करने वाले श्रमिकों को यानी कि व्यक्तियों को स्वच्छ पेयजल, प्राथमिक चिकित्सा ऐसी जो जरूरी सुविधाएं हैं वो दी जाती हैं। इसके साथ ही दोस्तों जो अनुसूचित जाति है, अनुसूचित जनजाति है, इनके उत्थान में भी इस योजना ने काफ़ी हद तक मदद की है।
दोस्तों, ये topic exam point of view से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में कई बार लॉन्ग क्वेश्चंस में पूछा जाता है, कई बार शॉर्ट नोट्स में पूछा जाता है। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं ये Topic एग्जाम में क्वेश्चन फॉर्म में कैसे आता है। दोस्तों, इन क्वेश्चंस को बेहतर तरीके से आंसर करने के लिए जब भी आप अपना एग्जाम लिख रहे हैं, उस समय के अंदर मनरेगा से जुड़े हुए जो भी फैक्ट्स हैं, जो भी तथ्य हैं, उनके बारे में लिखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप उनको लिखेंगे तो आप इस क्वेश्चन को अच्छे से आंसर कर सकेंगे। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो के नोट्स चाहिए या फिर किसी और वीडियो के नोट्स चाहिए तो आप हमारा TELEGRAM GROUP ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप हमारी वेबसाइट चेक कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको इस वीडियो से इस Topic को समझने में मदद मिली होगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो, वीडियो को Like करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को दबाएं ताकि फ्यूचर में आपको ऐसी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.